तो बेसिकली अब आपको क्या करना है, चैप्टर तो वैसे खत्म हो गया, एक छोटा सा टॉपिक मुझे बताना है। आप क्या करना है, वैसे मैं लिख के भी भेज दूंगा, इस वाले पेज को पूरा छोड़ देना, यहाँ पे वही वाला बात लिख लेना, चिपको मूवमेंट और ज्वाइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट के बारे में, और यहाँ पे एक हेडिंग डालना, यहाँ पे, यहाँ पे हेडिंग डालना, मैं यहीं पे पढ़ा देता हूँ दोनों। वैसे नोट्स में मैंने आधा लिखा है इसलिए मैंने फोटो नहीं भेजा, आधा ही लिखा। हेडिंग डालना El Nino La Nina, पहले लिखो La Nina, La Nina, El Nino, El Nino effect. नाम सुना है इसका? हाँ भाई नाम सुना है कोई?
Yes sir.
हाँ क्या होता है बताओ, La-nina El-nino क्या होता है? हम्म बताओ बताओ।
सर ये याद नहीं है पर सुने हैं।
हाँ बस सुना है। तो ये है इक्वेटर, ठीक है, पता है कि अपना लोग इक्वेटर के पास ही है, ठीक है। अब इक्वेटर से इस डायरेक्शन में, ठीक है, साउथ वाले एरिया में, ठीक है, मैं ये बता रहा हूं कि ये मान लो ये पूरा इक्वेटर है, ठीक है, तो इस साइड इधर है चाइना, इधर इंडोनेशिया, इधर ही अपन भी है इंडोनेशिया, इस साइड है ये साउथ अमेरिका, साउथ अमेरिका और ये नॉर्थ अमेरिका, ठीक है, नॉर्थ अमेरिका। वैसे तो देश का पूरा डिस्ट्रीब्यूशन है, ज्यादा ज्योग्राफी में नहीं जाना है, जो हमारे काम का है मैं वो आपको बताना चाह रहा हूँ। तो देखो इन जनरल हुआ होता क्या है कि जो साउथ सॉरी इंडोनेशिया वाला इलाका है, यहाँ पे थोड़ी सी क्या है, वार्म है, यहाँ पे थोड़ी सी क्या है, वार्म है, और यहाँ क्या है, कोल्ड है, थी है नहीं थी, ठीक है, यहाँ वार्म और यहाँ कोल्ड है। ये, ये देखो ऐसा नहीं कि यहाँ बहुत गर्मी है यहाँ बहुत ठंडा, कंपैरेटिव बता रहे हैं, ठीक है। अब हुआ क्या कि ये जो, अच्छा पहले एक नेचुरल फिनोमेना बताते हैं। अगर कहीं पे भी कोई भी चीज वार्म है तो पता है वहां की एयर ना हल्की होती है, उसकी डेंसिटी कम होती है, तो वो एयर क्या करता है वहां से वेपराइज होता है, और वेपराइज होकर क्या बनाता है बोलो, क्लाउड, और क्लाउड बनने के बाद क्या होता है बोलो, बारिश। तो इंडिया में बारिश भी होती है अच्छी खासी, ठीक है। वहां की एयर वार्म, उससे हो रहा है वेपराइजेशन, और वेपराइजेशन से फिर क्या हो रहा है, रेन, ठीक है। तो वार्म एयर से क्या हुआ, वेपराइजेशन, जिससे बना क्लाउड, और फिर क्लाउड से क्या हो गया, रेन। तो अगर ऐसा हो रहा है तो मुझे बताना कि ये वाला गर्म हवा फिर तो ठंडा हो जाएगा, यस और नो, ये वाला गर्म हवा तो फिर ठंडा हो जाएगा, क्योंकि अगर ये वेपराइज हो गया तो अगर ये वाला गर्म हवा ठंडा हो गया तो इसके कंपैरेटिव ये वाला फिर क्या होता है, वार्म पड़ जाता है। तो क्या होता है, ये वाला इधर मूव कर जाता है, ये वाला इधर मूव कर जाता है, क्योंकि ये वाला इधर की तरफ मूव किया था ना, तो ये वाला जगह खाली होगा तो ये वाला ये ले लिया। तो अब ये कोल्ड वाला जगह खाली पड़ गया, तो ये कोल्ड वाला जगह खाली पड़ गया तो इधर वाली एयर शिफ्ट करके इधर से आ गई, ऊपर से नॉर्थ अमेरिका वाली, तो फिर ये वाला एरिया खाली पड़ गया। तो जो इधर एयर आया था ये गर्म वाला, वो इधर मूव करके आ गया, थोड़े उधर बारिश पड़े, थोड़े इधर आ गए। यानी कि एयर का जो रोटेशन चल रहा है ऐसे, नॉर्थ इंडोनेशिया से उड़ी एयर, चाइना को आई, नॉर्थ अमेरिका को आई, साउथ अमेरिका को आई, और फिर वही फिर से इंडोनेशिया। इस तरीके का जो इफेक्ट चल रहा था इसको बोला ला नीना। अब इसको ला नीना क्यों बोला वो अभी समझा दूंगा, रुक जाओ। इसको बोला ला नीना। अब मैं डायग्राम एक और नीचे बना रहा हूं, आप लोग को बनाना है, ठीक है। ये चाइना है, क्या हुआ पांच सात साल बाद, इतने सालों बाद क्या हुआ, इसको समझिए। ये इंडोनेशिया है, ये नॉर्थ अमेरिका है और ये साउथ अमेरिका है, ठीक है, और ये इक्वेटर है, ठीक है। तो इन जनरल अगर ये चल रहा था क्या La-nina effect, तो इससे कोई प्रॉब्लम था नहीं। किसको प्रॉब्लम नहीं था? ऑलमोस्ट किसी को प्रॉब्लम नहीं था। इंडिया में भी अच्छी खासी बारिश हो रही थी और इसकी वजह से ये क्लाउड जब इधर आता था तो अमेरिका में भी अच्छी खासी बारिश हो जाती थी, ठीक है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं थी। लेकिन पता है क्या हुआ कि अमेरिका ने, आपको पता है अमेरिका डेवलप्ड कंट्री है, अमेरिका ने खूब सारा क्या रिलीज किया, खूब सारा उसने रिलीज किया ग्रीन हाउस गैसेस। क्या रिलीज किया? Green house gas. तो अमेरिका ने क्या रिलीज किया? खूब सारा ग्रीन हाउस गैस रिलीज किया। अब मुझे बताओ अगर ग्रीन हाउस गैस रिलीज हो गया तो अब कंपैरेटिवली ये वाला इलाका क्या हो गया? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, आपको पता है ना क्या हो जाएगा? वार्म। और कंपैरेटिवली ये क्या हो गया? कोल्ड। आपको कहानी समझ में आया क्या हो गया? अब मुझे बताओ क्या हो जाएगा? जस्ट उसका उल्टा हो जाएगा कि नहीं उल्टा हो जाएगा?
Yes.
अगर ये वार्म हो गया तो यहां से क्या बनेगा? क्लाउड। यहां से क्या बनेगा? क्लाउड। और अमेरिका में खूब सारी क्या होगी? बारिश, बाढ़। यहाँ खूब क्या, क्योंकि इसने खूब सारा ग्रीन हाउस इफेक्ट रिलीज किया है, तो आ, क्या होगी यहाँ? रेन होगी, जिससे फ्लड भी आएगा, जिससे फ्लड भी आएगा। अब इसी में से कुछ एयर इधर भी आ जाएगी। अब मुझे एक बात बताओ कि अगर ये वाली एयर वेपराइज होके ऊपर की तरफ गई है तो इधर वाला जगह खाली होकर जो हुआ उसको कौन ले लेगा? कौन ले लेगा? इधर वाला कोल्ड एयर ले लेगा। और कुछ जो क्लाउड उड़ के इधर आई है तो वो फिर से बारिश बन के इधर ही गिरेगी। समझ रहे हो कि नहीं? उधर का एयर इधर आएगा। तो अब हो क्या रहा है? दिस इफेक्ट, पहली पहली बात this effect is called as El Nino. इसको El-nino क्यों बोला ये भी समझा दूंगा, रुक जाओ। हो क्या रहा है? अल्टीमेटली ग्रीन हाउस गैसेस के इमिशन की वजह से आफ्टर सम इयर्स।
After some years green house gases के इमिशन की वजह से एयर का रोटेशन बदल जा रहा है। इंडियन और अमेरिकन मानसून का बदलना और प्रभावित होना, यही कहलाता है El-nino effect. अब आते हैं किसको El-nino क्यों बोला। पहली बार साउथ अमेरिकन पैसिफिक मछुआरों ने, मतलब पैसिफिक किनारे वाले, ठीक है, जो साउथ अमेरिकन के समुद्र के किनारे के आसपास जो मछुआरे रहते थे, उन्होंने पहली बार नोटिस किया और बताया मुझे मजा आ रहा है। बोले कैसा मजा आ रहा है भाई बताओ, तुम्हें बहुत मजा आ रहा है। बोले हमें मछली पकड़ने में मजा आ रहा है। बोले क्यों आ रहा है? कि अब मछली इजीली पकड़ी जाती है। तो साइंटिस्ट ने इसका कारण पता किया, साइंटिस्टों को कारण पता चला कि actually South American water bodies जो है थोड़ी वार्म हो चुकी है। और आपको पता होगा कि जब पानी थोड़ी गर्म होती है तो मछलियां ऊपर आ जाती है और मछलियां पकड़ना आसान होती है, पता होगा आपको बात। तो साउथ अमेरिकन मछुआरों ने जब ये पहली बार बोला कि हमें मछली पकड़ना आसान हो गया, तो साइंटिस्ट ने इसका पूरा कारण पता किया। तो कारण पता चला कि एक्चुअल में यहाँ की एयर अब वार्म हो गई है, जिससे वाटर बॉडी भी वार्म हो चुकी है और इसकी वजह से इनको आसानी हो रहा है। तो उन्होंने पूरा एयर का रोटेशन पता किया, तो एयर का रोटेशन ये पता चला। फिर पता किया कि ये तो नॉर्मल नहीं है भैया, तो नॉर्मल तो ये था, हालांकि ये भी कोई आइडियल नहीं है, ये नॉर्मल था, लेस हार्मफुल था। तो फिर <clears throat> पता चला कि एक रिवर्स फिनोमिना चला है। तो कह कैसा नाम रखे रिवर्स फिनोमेना का, तो कहे साउथ अमेरिकन मछुआरों ने हिंट दिया, तो वहीं से उन्होंने उनका ना, उनके उनके ही बेसिस पर नाम रखने का सोचा। तो एक्चुअली El-nino का मतलब होता है एल, ये जो एल वर्ड आया है ये एक्चुअली क्रिसमस डे के, क्रिसमस मंथ के समय का बात था, ठीक है। तो उस समय ऐसा हुआ था, उन लोगों ने, साउथ अमेरिकन मछुआरों ने बोला था, ठीक है। तो आ, सोचे कि अब ये लोग मछुआरे लोग बॉय हैं, तो जो उस उन, उन लोगों की लैंग्वेज में नीनो का मतलब होता है बॉय और नैना का मतलब होता है गर्ल, ठीक है। तो कहे बॉय और गर्ल एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, मतलब भाई जेंडर में तो अपोजिट ही है ना एक दूसरे के। तो बोले कि इस इफेक्ट को बोलेंगे El-nino. तो El-nino इसी को क्यों बोला? क्योंकि मछुआरे लोग बॉय थे और मछुआरों ने ये पहली बार नोटिस किया था, तो इसको नाम दिया El-nino. अब इसका जस्ट रिवर्स नॉर्मल जो पहले होता था, जिसको हम टारगेट भी किए कि ऐसा ही चले, पहले जैसा चलता था, तो उसको जस्ट रिवर्स नाम देना था, तो उसको नाम दे दिया La-nina. तो यहाँ से नाम आया El-nino La-nina. इतना कुछ नहीं याद रखना आपको, मैंने नोट्स में हिंदी वर्जन में लिख दिया है, मैं आपको इसका फोटो ले लो, मैंने हिंदी वर्जन में लिख दिया कि आपको याद क्या रखना है, एकदम देसी वर्जन में याद ये रखना है आपको। बता रहा हूं मैंने क्या लिखा, लिख दिया है यहाँ पे। ट्रॉपिकल पैसिफिक ओशियन में इसकी बात हो रही है, किसकी? इसकी, ये इधर वाली ट्रॉपिकल पैसिफिक ओशियन में साउथ अमेरिकन साइड, समझ गए होंगे, साउथ अमेरिकन साइड वार्मिंग बढ़ जाने से एयर डायरेक्शन का बदल जाना, अपोजिट हो जाना, एयर डायरेक्शन का बदल जाना और अमेरिका में फ्लड आना और इंडियन मानसून का बदल जाना El-nino कहलाता है, और इसका जस्ट अपोजिट La-nina कहलाता है। सिंपल, इतना ही याद रखना, ठीक है। El-nino क्या होता है? जो वहां की, अच्छा आपको मैं बता दूं कि El-nino ज्यादा घातक क्यों है, इससे अमेरिका में तो बाढ़ आ गया और इंडियन मानसून एकदम अचानक से उल्टा पुल्टा हो गया। पहले तो क्या होता था, नॉर्मल रेन होती थी, अब क्या हो रहा है कि कभी क्लाउड ज्यादा इधर आ जा रहा है तो कहीं पर खूब ज्यादा बरस जा रहा है, और कभी क्लाउड अगर नहीं आ पाया तो सुखाड़ आ जा रहा है। तो ये प्रॉब्लम्स आ रही है। तो इस चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए बोला गया है। ठीक है, इस पे आपको पता ही ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट पे कंट्रोल करने का क्या प्रोटोकॉल्स वगैरह सब आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो ये था El-nino और La-nina effect, ये बचा हुआ था, ये भी मैंने बता दिया। स्क्रीनशॉट लो जल्दी से, इसमें एक डाउट है रिवा? हाँ सृष्टि,
No sir.
Rajeshwari,
No sir.
हाँ चलो तो इसको ले लो, स्क्रीनशॉट ले लिए ना स्क्रीनशॉट?
Yes sir.
हाँ अब चलो कि कुछ और चीजें बची हुई है उसको भी मैं एक बार जल्दी से बता दूँ, अगर आपको याद हो कि इधर कुछ चीजें बची थी। वो ईयर वाला अगर किसी को याद हो, ये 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 आपको ये सारे ईयर याद रखने हैं डायरेक्ट। क्या क्या याद रखना है इसमें तो कुछ चीजें आपको पहले से पता है, ठीक है, और कुछ अभी आपको याद रखनी है, ठीक है। जैसे देखो, अरे ये 1971 नहीं है, 1972 नहीं है, 1971 है ये। ये इन्होंने वन लिखवाया होगा, इन्होंने गलती से ये टू लिखा है। 1971 की कहानी है ना ये, 1971 भी नहीं है ये, ये 1731 है। ये वाइल्ड लाइफ लिखा क्या है, ये क्या लिखा है भाई, wild life protection act on, रुक जाओ मैं इसको एक बार चेक कर लूँगा, इसमें ईयर मुझे उल्टा पुल्टा लग रहा है, ठीक है, मैं चेक करके कल बता दूँगा, क्योंकि उल्टा पुल्टा ये याद रखने वाला चीज है, उल्टा पुल्टा याद रखोगे और ये एग्जाम में पूछा जाता है, और वहाँ गलत आंसर मार दोगे चार नंबर फोकट में जाएगा, एक माइनस मिलेगा अलग और, ठीक है। इसको आप रहने दो, मैं एक बार सही डाटा एक बार कलेक्ट करके देख के फिर मैं आपको ये बार कल एक बार कंफर्म कर दूँगा, ठीक है। इसके अलावा आपका इसमें कुछ बचा नहीं है, नहीं बचा ना? हाँ भाई, किसी को कुछ याद हो इकोलॉजी में बचा तो बता दो, एक बड़ा सा मिनट मैंने निपटा दिया है, कुछ बचा?
नहीं सर नहीं बचा है।
हाँ मुझे पता था आप बोलोगे नहीं बचा है, लेकिन बचा है, जो मैं कल बता दूँगा। जब मैं आपको पढ़ा था ऑर्गेनिज्म इन एनवायरमेंट, तो मैंने आपको इकोलॉजिकल इंटरेक्शंस पढ़ाया था, और मैंने आपको बोला था कि, कि नेक्स्ट क्लास में मैं इसका ग्राफ बताऊँगा, ठीक है, और वो ग्राफ मैं बता नहीं पाया, और मैं टेस्ट भी ले लिया। फिर मैं कहा था कि चलो मैं इकोसिस्टम चैप्टर स्टार्ट करने से पहले बता दूँगा, तब भी मुझे किसी ने याद नहीं दिलाया। फिर मैंने बीच में मुझे किसी ने याद भी दिलाया था, अतीक शायद याद दिलाया था, फिर मैंने कहा चलो बायोडाइवर्सिटी स्टार्ट करने के पहले बता दूँगा, उस टाइम भी किसी ने याद नहीं दिलाया, ठीक है। तो उसके बाद से मैं ही याद रखा हूँ कि चैप्टर एंड में बता दूँगा। तो कल वाली क्लास में मैं आपको जो ऑर्गेनिज्म एनवायरनमेंट वाले चैप्टर में मैंने आपको बताया था क्या ग्राफ, मतलब कि वो इकोलॉजिकल इंटरेक्शन, तो उससे रिलेटेड कुछ ग्राफ्स आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जा रहे हैं, तो उस ग्राफ्स को मैं एक बार एक्सप्लेन कर दूँगा, ठीक है। तब जाके आपका ये चैप्टर पूरी तरीके से फिनिश हो जाएगा और आप मॉड्यूल लगा के एकदम एक एक लाइन को एकदम खींच देना। मैं फिर से बता रहा हूँ, ये चैप्टर काफी इंपॉर्टेंट है नीट के लिए, काफी ज्यादा क्वेश्चन आते हैं इससे और थोड़ा इंटरेस्टिंग भी है।
और एक राउंड पूरा नोट्स रिवाइज करो इकोलॉजी का, तब जाके एनसीईआरटी आएगा। अब डायरेक्ट एनसीईआरटी पाओगे तो समझ नहीं आएगा। एक राउंड पहले पूरा नोट्स रिवाइज करो, तब मजा आएगा, ऐसा नहीं आएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं इवनिंग वाले क्लास में, और कल इकोलॉजी में जो थोड़ा बहुत पॉइंट बचा उसको खत्म करके और वो स्टार्ट कर देंगे जेनेटिक्स। मैं जेनेटिक्स का पीडीएफ भेज चुका हूँ, प्रिंट आउट निकलवा लीजिए, ग्रुप में भेज चुका, बायोटेक का भी भेज चुका हूँ, उसका भी निकलवा लेना, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय।